Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे मोस्ट एक्सपेक्टेड Phrase Replacement के क्वेश्चंस जो कि IBPS PO और Clerk के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके प्री और मेंस दोनों ही एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, डेफिनेटली आते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, इन क्वेश्चंस को देखते हैं। देखिए, ये है Phrase Replacement के क्वेश्चन और ये क्वेश्चन नंबर वन है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और एक पर्टिकुलर पार्ट इसका अंडरलाइन है, अंडरलाइन भी हो सकता है ये पार्ट और बोल्ड भी हो सकता है। और इस पार्ट को रिप्लेस करने के लिए अलग-अलग फॉर्मेट में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे यहाँ पे पांच ऑप्शन दिए हैं, कभी-कभी एक ऑप्शन होता है नो इम्प्रूवमेंट, लेकिन इसमें देखिए फर्स्ट जो ऑप्शन है और यहाँ पर जो ऑप्शन दिया हुआ है ये सेम है। ए में जो ऑप्शन दिया है और यहाँ पर ये जो ऑप्शन दिया है ये सेम है। तो इसका मतलब ये है कि यदि नो इम्प्रूवमेंट है तो आपका आंसर इसमें ए होगा। ठीक है, अब इन क्वेश्चंस को हम पढ़ते हैं। Carnivorous mammals can endure what would otherwise be lethal levels of body heat because they have a heat exchange network which kept the brain from getting too hot. देखिए, इसमें हम क्या बात कर रहे हैं, इसमें हम कार्निवोरस मैमल्स की बात कर रहे हैं। कार्निवोरस जो, जो फ्लैश खाते हैं, ठीक है, जो मीट खाते हैं, उसको हम बोलते हैं कार्निवोरस मैमल्स। और इंड्यूर का क्या मतलब है? इंड्यूर का मतलब है सहन करना। तो कार्निवोरस जो मैमल हैं वो सहन कर सकते हैं what would otherwise be lethal level of body heat. मतलब नॉर्मल सिचुएशन में जिस बॉडी हीट को दूसरे मैमल्स या दूसरे एनिमल्स इंड्यूर नहीं कर सकते, सहन नहीं कर सकते, कार्निवोरस एनिमल्स उसको सहन कर सकते हैं। वो ऐसा क्यों कर सकते हैं? यहाँ पर एक रीजन बताया है, because they have a heat exchange network, क्योंकि उनकी बॉडी में एक हीट एक्सचेंज नेटवर्क होता है। और उस नेटवर्क की विशेषता क्या होती है, उस नेटवर्क की विशेषता हम यहाँ पर आ, इस वर्ड के द्वारा बता रहे हैं, विच कैप्ट। तो यहाँ पर विच कैप्ट ना होते हुए, चूंकि नेटवर्क क्या है, एक सिंगुलर है, ठीक है, नेटवर्क सिंगुलर है, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, यहाँ पर आना चाहिए कीप। और कीप क्यों आना चाहिए? क्योंकि ये प्रेजेंट टेंस में है, और कीप्स आना चाहिए, कीप्स इसलिए आना चाहिए क्योंकि ये सिंगुलर है। तो यहाँ पर कैप्ट की जगह कीप नहीं आएगा, कैप्ट की जगह यहाँ पर कीप्स आएगा। कीप्स इसलिए आएगा क्योंकि प्रेजेंट सिंपल टेंस में आ, हम इसमें एक, एक रूटीन थिंग की बात कर रहे हैं, एक यूनिवर्सल ट्रुथ की इसमें हम बात कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास जो हीट एक्सचेंज का जो नेटवर्क होता है वो हमेशा होता है, ये चीज़ एक आ, हमेशा अप्लाई होती है। तो यहाँ पर आपको एक तो सिंगुलर को क्वालिफाई करने वाली वर्ब चाहिए और एक प्रेजेंट सिंपल टेंस को क्वालिफाई करने वाली वर्ब चाहिए, ठीक है। तो इस हिसाब से यहाँ पर आपको कीप्स बोलना पड़ेगा, और कीप्स के पहले जो रिलेटिव प्रोनाउन आप लगाएंगे वो विच भी लगा सकते हैं, दैट भी लगा सकते हैं, दोनों ही एप्लीकेबल हैं।
तो इसलिए इसमें आपका जो आंसर होगा वो होगा दैट कीप्स, बी इसमें आपका आंसर होगा। Carnivorous mammals can endure what would otherwise be lethal levels of body heat because they have a heat exchange network which keeps the brain from getting too hot. उनके पास एक हीट एक्सचेंज नेटवर्क होता है जिससे उनका ब्रेन शांत रहता है और जो ब्रेन को बहुत ज़्यादा गर्म होने से रोकता है। ठीक है, तो चूंकि इसमें एक यूनिवर्सल ट्रुथ की बात हो रही है, इसमें एक ऐसी बात हो रही है जो कि हमेशा ही सही है, तो इसलिए इसमें हम, अ, यूनिवर्सल ट्रुथ के लिए एक वर्ब लगाएंगे प्रेजेंट सिंपल टेंस में, और चूंकि नेटवर्क सिंगुलर है इसलिए इसमें हम कीप में एस लगाएंगे। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा दैट कीप्स। चलिए आगे का क्वेश्चन देखते हैं। ये है आपका second sentence, the commission has directed advertisers to restrict. देखिए इंग्लिश का सेक्शन को सॉल्व करने के लिए चाहे वो Bank PO हो, चाहे Clerk हो और चाहे इंग्लिश का कोई सा भी सेक्शन हो, आपकी रीडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए रेगुलर बेसिस पर, आपकी वोकेबलरी भी बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। अब जैसे यहाँ पर यदि कुछ वर्ड्स दिए हैं और ये यदि वर्ड्स आपको समझ में नहीं आते हैं तो आप इस क्वेश्चन को शायद नहीं कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर रिस्ट्रिक्ट दिया है, यहाँ पे एडिटिव दिया है, फ्लेवर दिया है, कंटेन दिया है, ठीक है, तो, अ, प्रिजर्वेटिव दिया है, तो इन वर्ड्स के मीनिंग यदि आपको नहीं पता है तो आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए मैं कहता हूं कि रीडिंग बहुत ज़रूरी है रेगुलर बेसिस पर, न्यूज़पेपर्स की या जो भी, जो भी कंटेंट आपके पास है उसको रेगुलर बेसिस पर आप रीड करिए, इससे डेफिनेटली आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो यहाँ से मैं पढ़ना शुरू करता हूँ। द कमीशन हैज़ डायरेक्टेड, मतलब कमीशन ने डायरेक्ट किया है एडवर्टाइजर्स को, इंस्ट्रक्ट किया है, उनको समझाया है, उनको निर्देशित किया है। डायरेक्टेड का मतलब है कि उनको डायरेक्शंस दिए हैं एडवर्टाइजर्स को to restrict the use of the word natural, मतलब एडवर्टाइजर को बोला है कमीशन ने कि नेचुरल वर्ड का वो ज़्यादा यूज नहीं करें। रिस्ट्रिक्ट का मतलब होता है सीमित करना, ठीक है। तो कमीशन ने एडवर्टाइजर से बोला है कि, अ, नेचुरल जो वर्ड है उसके यूज को वो सीमित करें। To food that do not contain colour और फ्लेवर एडिटिव्स, मतलब ऐसे सभी फूड जो नेचुरल नहीं है लेकिन उनमें कलर और एडिटिव नहीं है, तो उनको नेचुरल बोलना सही नहीं है। केवल इस बात से वो नेचुरल नहीं हो जाते कि उनमें कलर और, अ, फ्लेवर एडिटिव्स नहीं है। तो इसलिए कमीशन ने एडवर्टाइजर से बोला है कि नेचुरल जो वर्ड है उसका यूज कम से कम करें। केमिकल्स प्रिजर्वेटिव, अब देखिए यहां पर क्या दिया है, यहां पर डू नॉट दिया है और यहां पर नथिंग दिया है, यहां पर डू नॉट दिया है और यहां पर नथिंग दिया है, तो दोनों ही ये नेगेटिव वर्ड है, डबल नेगेटिव हम सेंटेंस में यूज नहीं करते। तो डू नॉट के यहां पर नथिंग के स्थान पर हम एनीथिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं।
ठीक है, तो अब यदि आप एनीथिंग लगाएं इसमें तो आपका ये वाला सेंटेंस, ये वाला जो ऑप्शन है डी, ये सही होगा यहाँ पर। और डी लगाने के बाद ये सेंटेंस को आ, किस तरीके से हो जाएगा ये मैं पढ़ के आपको बताता हूँ। The commission has directed advertisers to restrict the use of the word natural to food that do not contain colour और फ्लेवर एडिटिव और केमिकल प्रिजर्वेटिव और anything that has been synthesised. ठीक है, तो इसमें यदि आप एनीथिंग लगाएंगे तो सारी चीज़ें एक ही सीक्वेंस में आ जाएंगी। Do not के बाद सारी चीज़ें आपको अफर्मेटिव में लिखनी है, नथिंग यहाँ पर गलत होगा। तो यहाँ पर डी आपका सही आंसर होगा। अब हम आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये है question number three, the Iroquois were primarily planters. देखिए ये किसी किसी जनजाति के बारे में या किसी प्रजाति के बारे में बात हो रही है यहाँ पर कि ये लोग मुख्य रूप से शुरुआत में प्लांटर्स थे। प्राइमरीली मतलब मुख्य रूप से ये किसी जाति के बारे में बात हो रही है, कोई ट्राइब ट्राइबल कास्ट के बारे में बात हो रही है, यहाँ पर ट्राइबल ग्रुप के बारे में बात हो रही है। तो ये शुरुआत में प्लांटर्स थे। ठीक है, तो इसमें बोला क्या जा रहा है, but supplementing their cultivation of maize, squash and beans with fishing and hunting. तो यहां पर इस सेंटेंस में आपको ये बोला जा रहा है कि प्राइमरीली यानी मुख्य रूप से वो प्लांटर थे, लेकिन उन्होंने कुछ कुछ दूसरा काम भी किया। मतलब सेंटेंस में एक कॉन्ट्रास्ट क्रिएट हो रहा है कि वो लोग प्राइमरीली प्लांटर्स थे लेकिन उन्होंने कुछ कुछ और काम भी किया। तो इसलिए यहाँ पर आपका सब कॉन्ट्रास्ट दिखाने के लिए इसमें ये वाला जो सेंटेंस है, अब देखिए ये वाला सेंटेंस पास्ट में है, ठीक है, दे वर प्राइमरीली प्लांटर्स, तो यहाँ पर भी आपको पास्ट में ही बोलना पड़ेगा। तो इसमें ये वाला जो सेंटेंस है डी वाला, ऑल्दो दे सप्लीमेंटेड, क्योंकि पास्ट में चूंकि आपको सेंटेंस चाहिए तो इसलिए ये वाला जो ऑप्शन है ये सही रहेगा इसमें। Although they supplemented their cultivation of maize, squash and beans with fishing and hunting. तो इसका मतलब ये है कि प्राइमरीली ये लोग प्लांटर्स थे लेकिन उन्होंने अपने कल्टीवेशन को सप्लीमेंट किया मेज, स्क्वैश एंड बीन्स की खेती से और फिशिंग और हंटिंग से। ठीक है, तो यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट को लाने के लिए यहाँ पर आपका डी जो ऑप्शन है वो सही होगा। चलिए आगे देखते हैं। As contrast with the honey bee the yellow jacket can can sting repeatedly. Sting का मतलब होता है डंक मारना, रिपीटेडली का मतलब है बार बार। येलो जैकेट यहां पर हनी बी की तरह ही एक इंसेक्ट है, क्योंकि उसकी तुलना हनी बी से जब हम कर रहे हैं तो येलो जैकेट डेफिनेटली, भले ही आपको इसका मीनिंग ना पता हो लेकिन आप कॉमन सेंस अप्लाई करके पता लगा सकते हैं कि येलो जैकेट हनी बी की तरह ही कोई इंसेक्ट है, क्योंकि यहाँ पर इन दोनों की बात हो रही है और दोनों में एक कॉन्ट्रास्ट क्रिएट कराया जा रहा है। As contrasted with the honeybee, the yellow jacket can sting repeatedly without dying and carries a potent venom that can cause intense pain. मतलब जिस तरह से हनी बी काटता है उस तरीके से उससे अलग तरीके से, अ, येलो जैकेट स्टिंग कर सकता है, वो बार-बार स्टिंग कर सकता है बिना मरे, without dying, and carries a potent, और उसके अंदर एक बहुत शक्तिशाली जहर रहता है जिसकी वजह से एक इंटेंस पेन क्रिएट हो सकता है। तो वीनम का मतलब है जहर, पोटेंट का मतलब है शक्तिशाली, कैरीज का मतलब वो उसको ले जाता है, विदाउट डाइंग मतलब बिना मरे हुए, ठीक है, और एक इंटेंस पेन वो क्रिएट कर सकता है। तो यहाँ पर हम क्या दिखा रहे हैं, यहाँ पर हम हनी बी एक, एक इंसेक्ट है और एक इंसेक्ट है येलो जैकेट। तो यहाँ पर हम दिखा रहे हैं कि वो, अ, मतलब येलो जैकेट इस काम को कर सकता है और हनी बी इस काम को नहीं कर सकता। तभी तो हम ये वर्ड बोल रहे हैं रिपीटेडली, कि मतलब हनी बी रिपीटेडली, अ, स्टिंग नहीं कर सकता, येलो जैकेट कर सकता है। तो यहाँ पर हनी बी और येलो जैकेट, अ, के बीच में एक कॉन्ट्रास्ट है और उस कॉन्ट्रास्ट को दिखाने के लिए हम बोलेंगे unlike, unlike the honey bee, यहाँ पर ये सही इसका आंसर होगा। अनलाइक दैट ऑफ नहीं बोल सकते, अनलाइक दैट ऑफ का मतलब हो जाएगा कि हनी बी के किसी पार्ट की हम बात कर रहे हैं, जबकि यहाँ पर तो तुलना केवल हनी बी की और येलो जैकेट की हो रही है, ठीक है। जैसे हनी बी का डंक और येलो जैकेट का डंक, यदि इन दोनों की हम बात करेंगे तब हम दैट ऑफ लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर तो सीधे ही हनी बी की तुलना येलो जैकेट से हो रही है और उन दोनों में कॉन्ट्रास्ट दिखा रहे हैं। और यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि जो हनी बी करता है उससे अलग करता है येलो जैकेट, वो रिपीटेडली डंक कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ई, अनलाइक द हनी बी। तो इस तरीके से इन सेंटेंसेस को आपको करना है, मतलब as contrasted with the honey bee की जगह पर आएगा अनलाइक द हनी बी। तो चलिए अब आगे देखते हैं। None of the attempts to, to specify the causes of crime explains why most of the people exposed to the alleged cause do not commit crimes and conversely why so many of the, those do not, uh, those not so exposed. अब देखिए यहाँ पर ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी कंफ्यूजिंग हो सकता है ये। यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि देखिए इसमें दो तरह के लोग बताए जा रहे हैं कि expose to the alleged causes do not commit crime, और कन्वर्सली का मतलब है कि so many of those not so exposed. मतलब दो व्यक्ति इसमें बताए जा रहे हैं, एक ऐसे व्यक्ति जो एक्सपोज्ड रहते हैं पर्टिकुलर रीजंस के लिए, पर्टिकुलर रीज, पर्टिकुलर कारण रहते हैं, पर्टिकुलर रीजंस रहते हैं उन, उनके क्राइम करने के पीछे, और एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनके, जिनके पीछे कुछ पर्टिकुलर रीजन नहीं रहते क्राइम करने के लिए, ठीक है। तो ये दो कैटेगरी हैं इसमें लोगों की। तो यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं, people expose to the alleged cause do not commit crime. तो यहाँ पर जो वर्ब है वो क्या है, डू नॉट कमिट क्राइम, तो यही सेम वर्ब यहाँ पर आनी चाहिए। And so many of those not so exposed do commit crime, ठीक है। यहाँ पर डू नॉट कमिट क्राइम आ रहा है तो यहाँ पर आना चाहिए डू, डू कमिट क्राइम्स, ठीक है, तो कमिट क्राइम्स जो है वो अंडरस्टूड है, वो लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए इसमें यहाँ पर जो आपका आंसर होगा वो ये वाला होगा, डी वाला यहाँ पर सही आंसर है। अब इसमें नहीं आएगा क्योंकि पहले वाले सेंटेंस में डू नॉट लगा रहे हैं तो सेकंड वाले सेंटेंस में भी हम डू लगाएंगे। डी इसमें आपका सही आंसर होगा। ये काफ़ी अच्छा सेंटेंस है ये। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। The end of the eighteen century saw the emergence of, देखिए एटीन सेंचुरी के एंड ने क्या देखा? इमरजेंस देखा। किस चीज़ का इमरजेंस देखा? इमरजेंस का मतलब है किसी चीज़ का आगे आना या किसी चीज़ का निकल कर बाहर आना या प्रकट होना, उसको हम बोलते हैं emergence. Emergence of prize stock breeding with individual bulls and cows receiving awards, fetching unprecedented prices and, अब देखिए इसको, ये क्वेश्चन काफ़ी टफ है, लेकिन यदि आप कॉमन सेंस लगाएं यहाँ पर, तो यहाँ पर जैसे फैचिंग लिखा हुआ है, ठीक है, और फैचिंग वाला जो क्लॉज है, ये पूरा क्लॉज जिसमें, जिसमें फैचिंग लगा हुआ है, और फैचिंग वाला क्लॉज किससे जुड़ा हुआ है? एंड से जुड़ा हुआ है। तो पैरेलल, पैरेललिज्म को एस्टेब्लिश करने के लिए यहाँ पर आपको एक्साइटिंग बोलना पड़ेगा। क्योंकि यहाँ पर फैचिंग लिखा हुआ है तो यहाँ पर आपको एक्साइटिंग बोलना पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों वर्ब, अ, एंड से जुड़ी हैं और एंड से जुड़े, जुड़े होने वाले दोनों एलिमेंट सेम कैटेगरी के होने चाहिए। तो इसलिए यहाँ पर आपका एक्साइटिंग आपका सही इसमें आंसर होगा, सी इसमें आपका सही आंसर होगा। आगे देखते हैं, for members of the seventeen century Ashanti nation in Africa, animal hide shields with wooden frames were essential items of military equipment. अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हमको ये बताना है कि मिलिट्री जो इक्विपमेंट्स थे उसका पर्पस क्या था, उसका काम क्या था। ठीक है, तो किसी चीज़ का पर्पस हम बताने के लिए हम बोलते हैं, ए, हम उसको विच से बोल सकते हैं या दैट से बोल सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम बोल सकते हैं essential item of military equipment that protected warriors against enemy arrow and spears. ठीक है, मिलिट्री इक्विपमेंट का पर्पस क्या था? दैट प्रोटेक्टेड, यहां पर कॉमा लगा हुआ है, that protected warriors against enemy arrows and spears. तो यहां पर हमको, यहां पर हमको इसकी विशेषता बतानी है, इसको स्पेसिफाई करना है इस मिलिट्री इक्विपमेंट को, और यहां पर कॉमा लगा हुआ है। तो कॉमा लगा हुआ है तो इसके बाद आप प्रेजेंट पार्टिसिपल लगा के इस चीज को स्पेसिफाई कर सकते हैं। तो प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म जो होगी वो क्या होगी? प्रोटेक्टिंग। तो इसलिए यहां पर सी यहां पर इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। Scientist have recently discovered what could be the largest and the oldest living organism on earth, a giant fungus that is an interwoven filigree of mushroom and root-like tentacles spawned by a single fertilized spore some 10,000 years ago and extending for more than 30 acres in the soil of a Michigan forest.
देखिए यहाँ पर एक सेंटेंस जो है वो पास्ट में है कि साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है कि सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट और सबसे ज़्यादा oldest living organism on earth पर एक जाइंट फंगस नाम का एक एनिमल है या एक सब्सटेंस है, ठीक है, और जो कि स्पॉन्ड का मतलब है एग्जिस्टेड, जो कि पास्ट में एग्जिस्ट किया है। तो दस हज़ार साल पहले वो एग्जिस्ट किया था और अब वो तीस एकड़ में मिशिगन फॉरेस्ट में एग्जिस्ट कर रहा है। Ten thousand years ago and extending for more than thirty acres in the soil of Michigan forest. तो ये वाला सेंटेंस हम पास्ट में बता रहे हैं, तो यहाँ पर ये पास्ट, पास्ट टेंस की वर्ब है, और यहाँ पर हम प्रेजेंट में बता रहे हैं कि पिछले तीस एकड़ में वो फैला हुआ है मिशिगन फॉरेस्ट में। एंड एक्सटेंडिंग, तो यहाँ पर एक्सटेंडिंग जो वर्ड है वो सही है। Ten thousand years ago and extending for more than thirty acres in the soil of a Michigan forest. तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो होगा ए। अब हम देखते हैं question number nine, quasars as at billions of light years from earth, the most distant observable objects in the universe, believed to be the course of galaxy in an early stage of development. यहाँ पर क्वासर्स की बात हो रही है, इसका आपने नाम सुना होगा, ये फिजिक्स में होता है। ये बहुत सारे बिलियंस ऑफ लाइट ईयर्स दूर है पृथ्वी से, और यहाँ पर इस क्वासर्स के बारे में चूंकि बोला जा रहा है और ऐसा विश्वास किया जाता है कि क्वासर्स से ही गैलेक्सी का जन्म हुआ है, तो चूंकि क्वासर्स यहाँ पर प्लूरल में है तो इसलिए यहाँ पर आप पैसिव वॉइस का यूज कर रहे हैं कि उसके बारे में ऐसा विश्वास किया जाता है, तो इसलिए यहाँ पर आप बिलीव टू की जगह आप बोलेंगे आर बिलीव टू बी, मतलब क्वासर्स के बारे में ऐसा विश्वास किया जाता है कि वो पृथ्वी से हजारों गुना दूर हैं और उन्होंने ही गैलेक्सी को जन्म दिया है। तो यहाँ पर आपका बी जो होगा वो सही आंसर होगा, क्योंकि पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन में जैसे हम बोलते हैं it is believe to be या they are believe to be या quasars are believe to be, ठीक है, इसमें हम आर लगाते हैं, इज एम आर लगाते हैं प्रेजेंट टेंस में और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो क्वासर्स के बाद बिलीव टू बी के स्थान पर हम बोलेंगे आर बिलीव टू बी, ठीक है, ये हेल्पिंग वर्ब आपको लगाना होगी। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। Five fledgling sea eagles left their nest in western Scotland this summer, bringing to thirty-four the number of wild, uh, wild birds successfully raised since transplants from Norway began in nineteen seventy-five. इसमें हम ये बोल रहे हैं कि फ्लैजलिंग हम बोलते हैं, एक चिड़िया का जो छोटा सा बच्चा होता है उसको हम बोलते हैं। Five fledgling sea eagles left their nest, जब उन्होंने अपने घोंसले छोड़े वेस्टर्न स्कॉटलैंड में, तो इसकी वजह से ये हुआ। यहाँ पर हम इसका रिजल्ट बता रहे हैं और रिजल्ट को हम हमेशा पार्टिसिपल के द्वारा ही बताते हैं, या इस सेंटेंस को हमें स्पेसिफाई करना है तो हम उसको पार्टिसिपल के थ्रू बता सकते हैं। जब उन्होंने ये जो पांच सी ईगल्स हैं, जब उन्होंने नेस्ट को छोड़ा तो वाइल्ड बर्ड की जो संख्या थी वो चौंतीस तक पहुंच गई, ठीक है। और ये जो घटना हुई है, wild bird successfully raised since transplants from Norway began in 1975। Norway में जब 75 में ट्रांसप्लांट शुरू हुआ, ट्रांसप्लांट मतलब जैसे इमिग्रेशन होता है, माइग्रेशन जो होता है, जैसे जो पक्षी होते हैं एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं, उसको भी हम ट्रांसप्लांट बोलते हैं, ठीक है। तो उस, उसके बाद से, उसके बाद की ये घटना है, तो इसलिए यहाँ पर सिंस लगा के ये सेंटेंस दिया है। तो यहाँ पर ये ब्रिंगिंग जो है, चूंकि इस सेंटेंस को पूरा एक्सप्लेन कर रहा है कि जब उन्होंने नेस्ट छोड़े तो उसके बाद से उसकी जो संख्या है वाइल्ड बर्ड की वो चौंतीस हो गई, ठीक है। तो ब्रिंगिंग जो है वो यहाँ पर सही है और इसमें जो आंसर होगा आपका वो होगा ए। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो क्लास, कितनी सारी चीज़ें इसमें आपको समझ में आई, कौन सी चीज़ें आपको समझने में दिक्कत हुई, ये सारी चीज़ें आप मुझे बताइए और मेल के थ्रू बता सकते हैं या डिस्कशन फोरम के थ्रू आप बता सकते हैं। इस वीडियो को आप दो तीन बार देखेंगे तो ये कॉन्सेप्ट आपके Phrase Replacement के क्लियर होंगे। Phrase Replacement एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है I B P S P O के लिए और Clerk के लिए, प्री और मेंस के लिए। तो इस वीडियो को आप कई बार देखें और कॉन्सेप्ट्स को समझने की कोशिश करें, डेफिनेटली आपको इससे बेनिफिट होगा। So thank you very much for watching this video. Thank you.